अगर दोस्तों एक बार फिराजी रहाम आप सते एक most important topic को लेकर यानि धरती पूत किसान सेरीज में आपका स्वागत है अगर आप लाठे के माध्यम से निकालते हैं तो कैसे convert कर पाएंगी इस वीडियो माज को पूरी जानकारी आपको देने बाला हूँ यहीं एक लाठे के माध्यम से आप अपने खेतों का छेत फ़ल निकाल सकते हैं बिना लेकपाल या पटवारी की सहायता से एकुरेट डाटा निकलेगा कोई तूटीन नहीं होगी तो आप भी अपने खेतों का छेत फ़ल इसी प्रकार से निकाल सकते हैं जिस परकर मैं आपको यहाँ पे समझाने बाला हूँ धारण के माध्यम से उसके पहले बात करूँ लाठा या लगी की माध्यम से खेतों का छेत फ़ल जो कि आपका आयताकार खेत था उसका छेत फल हमने आपको बताया था कि लाठा के माध्यम से या आपने खेत का छेत पल निकाल सकते हैं तो फ्रेंड्स आईए चलते हैं वीडियो को शुरू करते यहां पर बात करूं कि इसके पहले जो प्रस्ट ने पूछा गया था फ्रेंस के द्वारा कि आप अपने खेतों का छेटपल हेक्टेयर में दिया है तो उसको कच्छा वीघा पक्का वीघा में कैसे निकाल रहा अगर आपका कोई भी प्रस्ट है जो आप जानना चाहते हैं न आपके पास तो फ्रेंट्स जैसा कि आपको यह दिखराओ के स्क्रीन पे आपका यह खेत है और इसकी लंबाई आपको सिंपली नाप लेना है लाठे के माद्य हमसे तो त्रुजाकार खेत का छेथपल हम आपको बताएंगे इसके पहले आपको बताना चाहूँगा कि एक ल अगर बात करें तो लाठहा भी यह जाता है लगी यह जाता है तो 99-99 इंज आपको सकते हैं तो पहुंदी दाटह क neeका सकते हैं यह आपका डाटा पोने तीन गज कैसे आया मीटर में कैसे बदले इस पर हमने एक अलग से वीडियो प्रोवाइट कर रखा है जिसमें आपको बता रखा है कि लाठे को एक यूनेट से दुसरी यूनेट में कैसे बदल सकते हैं यानि अगर फूट में बात करें तो फूट में भात हैं तो एक फूट में आपका बारा इंच होता है यहीं सिंपली आप इसको बारा से भाग करेंगे तो तीन बटे चार यानि एक बटे चार आएगा उसका बैलु धसमलों पचीश होता है तो आच दसमलों पचीश भी कख सकते हैं अब हम वहीं एक कंच्छवांसी की बा कि अब देखिए एक लाठा की करें एक पर सिक एक लाठा के यह खे़त है तो एक धूर क्यालाता है वहीं अगर दिश्वा की बैत करते हैं तो आपका कोई खेत 5 लाठा लंबा हो और 4 लाठा चौडा हो यह मालली ज्य हैelson देज Economics करेंगा चार-पंचे 20 में इनी 20 वर ल Halloween आप एक विश्वा होता है उल्प किई और आपको दिक्कत नहीं होगी ए तो यहां से और यह सी के बीच की हमिने यहांन परकी है जो कि उधारन की माध्यम आपको को समझा रहे हैं आपने खेतों का शेतफल अगर निकलना चाहते हैं तो इसी तरह आप डाटा को नाप लिजेगा और सिंपली मैं जो वताऊंगा आगे उसी प्रकार से आपको खुद करना है और शेतफल आपका निकल के आजाएगा देखिए यहां 20 से सी तक की अगर बात करें तो 20.47 लाठा है और एसे लेके यहां डी तक का इसके मद्दे बिन्दूबें ठीक है तो यह है आपका 15.78 लाठा तो यह आपकी लंबाई और चोणाई आपकी पता चल चुकी है इससे आप अपने खेतों का शेतफल निकाल सकते है तो अधार की बात करें तो 20.47 लाठा है और उचाई की बात करें तो 15.78 लाठा है अब सिंपली आपका फार्मूला है त्रभूज का छेतरफल आधार कुडित उचाई बटे 2 तो आधार आपका कितना निकल के आया है यह निकल के आया है आपका 20.47 और उचाई निकल के आई जो कि आपका वर्ग लाठा में आएगा 161.53 वर्ग लाठा ठीक है तो यह आपका टोटल छेतरफल वर्ग लाठा में आपका निकल गया अब इसको आप भीघा में विश्वा में आसाने से कनवर्ट कर सकते हैं देखिए 400 वर्ग लाठा यानि कोई खेद 20 वर्ग 20 लाठा यानि आपका खेद लाठे के मध्यम से नापेंगे तो वर्ग लाठा जो होगा आपका 27,225 वर्ग फूट होगा अगर इसको एक बीघा में 20 विश्वा होता है यानि 20 से भाग करेंगे तो आपका 1361.25 वर्ग फूट आपका टोटल निकल के आ जाएगा तो आपको इस हम लोग 50-83 वर्ग लाठा तो यहां पर आपका दिख रहा है कि आपका 20 वर्ग लाठा बराबर आपका एक विश्वा होता है एक वर्ग लाठा की बैलू निकालेंगे तो यहां पर आपको 20 से भाग करना पड़ेगा तो सिंपली जो भी आपका डाटा निकले छेतरफल यान कम है इसलिए मैं आपको इहां पर विश्व में ही obsessed कर strawberries वर्ग लाठा कर यह पार जाता निकले था लेकिन आम के भीई में आपको डिख व्ञा में ही бता रहा हूं यह वाली यह वाली ठीक है दसमलों के बाद आठ दसमलों के बाद इसको में आप 20 से गुड़ा कर दिजेगा क्योंकि एक विश्वा बराबर आपका 20 धूर के बराबर होता है तो सिंपली जब इसमें गुड़ा करेंगे 20 तो एक दसमलों 5 धूर आ जाएगा यहनि टोटल खेत आपका छेतरफल जो है त्रभुजाकार खेत का यानि त्रभुजाकार जो भी आपका खेत है ठीक है तो यहां पर अगर देखा जाए तो यह आपका एक त्रभुजाकार खेत जो निकला है इसका छेतरफल अगर देखें तो यह आपका निकल के आएगा आठ विश्वा है औ और आपका एक दस्तम्लों पांच है तो यह वीडियो आपको कैसा लाकर कि कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि इसी प्रकार के हम वीडियो आपको फ्रॉइड करते रहते हैं अगर यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए का दोस्तों तक सेयर करिए का वीडियो को यहीं स्वापत करते हैं नमस्कार